Hello dear students, welcome to the Success Classes Technical Education. Dear students, जैसे मैंने आपसे पहले से ही प्रॉमिस कर रखा था उसके अकॉर्डिंग मैं आज आपके लिए एक सरप्राइज़ लेके आया हूँ। यहाँ पर हम बहुत जल्द अपना जो कोर्सेज़ हैं वो स्टार्ट करने वाले हैं। आज उसी की पूरी इन्फॉर्मेशन मुझे आपको देनी है। लास्ट तक वीडियो में बने रहेंगे और लास्ट में आज आपको मैं जितनी भी फैकल्टीज़ आपको यहाँ पर दिखाई दे रही हैं सभी फैकल्टीज़ से मिलाने वाला हूँ। कौन क्या सब्जेक्ट पढ़ाएगा ये भी आपको अभी पता चल जाएगा, ठीक है। और वो अपने सब्जेक्ट के बारे में भी आपको थोड़ा सा बताएंगे, ठीक है। तो लास्ट तक वीडियो को देखना है। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करेंगे और अगर सेकंड ईयर के स्टूडेंट्स हैं तो आपके लिए भी सरप्राइज़ है और जो अगर थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स हैं तो आपके लिए भी मैं यहाँ पर कुछ लेके आया हूँ, ठीक है। तो सारे स्टूडेंट जुड़े रहेंगे यहाँ पर और जो नए स्टूडेंट्स हैं, अगर आपके कोई नोन है या जो भी हैं, उनको आपको क्या करना है, वीडियो को शेयर करना है, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा अपनी फैमिली को इंक्रीज़ करना है, बढ़ाना है, यानी कि सब्सक्राइबर इंक्रीज़ कराने हैं हमारे, और अपने दोस्तों को शेयर करना है ज़्यादा से ज़्यादा और अपने जूनियर्स को भी, ठीक है स्टूडेंट्स। तो जैसा कि आपको पता ही है आज इंडिपेंडेंस डे है, तो आप सभी को उसकी बहुत बहुत शुभकामनाएं, ठीक है। तो आज यही हमारा है कि इसी के उपलक्ष्य में हमने आज अपना कोर्स लॉन्च कर रहे हैं, ताकि क्यों, क्योंकि आज हम सब स्वतंत्र हैं, तो मैं ये चाहता हूँ कि पढ़ने के लिए भी हम सब स्वतंत्र रहें, ठीक है। तो हम यहाँ पर जो भी कोर्स आपको अवेलेबल करा रहे हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई यहाँ से चार्ज नहीं लिया जाएगा आपसे। तो निश्चित होकर आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे कोर्सेज आपको मिल जाएंगे यूट्यूब पर जो पेड भी हैं, लेकिन उनसे बेटर आपको यहाँ पर फ्री में बहुत कुछ मिलने वाला है। और बहुत एक्सपीरियंस फैकल्टी मैंने यहाँ पर ली है अपने साथ में, टीचर्स जो हैं बहुत एक्सपीरियंसड हैं सारे के सारे, आपको दिखाऊंगा मैं अभी सबके बारे में बताऊंगा और मिलवाऊंगा भी सबसे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो चलिए पहले मैं बेसिक थोड़ा सा बता देता हूँ। जो हमारा बीटेक फर्स्ट ईयर का कोर्स है, उस फर्स्ट ईयर के कोर्स में नाइन सब्जेक्ट्स हमें पढ़ने होते हैं पूरे ईयर में, ठीक है। नाइन सब्जेक्ट्स हमें पढ़ने होते हैं, जिसमें से हमारा जो mathematics फर्स्ट है ये सेमेस्टर फर्स्ट में चलेगा, then उसके बाद mathematics सेकंड आएगा, ठीक है। तो ये तो कंपलसरी है। और ये जो mathematics फर्स्ट है ये हम सिक्सटीन यानी कि कल लॉन्च करने वाले हैं। इसका पहला वीडियो, पहला लेक्चर आपको कल मिल जाएगा। Then उसके बाद mechanical engineering की अगर मैं बात करूँ, एक सब्जेक्ट होता है mechanical engineering फर्स्ट ईयर में बीटेक में, तो उसका सब्जेक्ट भी आपको कल से मिलना स्टार्ट हो जाएगा। इसके बाद electronics, electronics में एक सरप्राइज़ भी है आज आपके लिए, ठीक है। ये सेवनटीन से स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद अगर मैं केमिस्ट्री की बात करूं तो ये भी सेवनटीन से स्टार्ट हो जाएगा। Electrical engineering जो है ये हमारा ट्वेंटी फाइव से स्टार्ट होगा, ठीक है। डेट नोट कर लीजिए, इस डेट से जो मैं डेट यहाँ पर आपको बता रहा हूँ, इस डेट से आपको लेक्चर्स मिलने स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। प्रोग्रामिंग फॉर प्रॉब्लम सॉल्विंग, या इसको अगर हम सी प्रोग्रामिंग भी बोलें तो वो भी चलेगा, क्योंकि यहाँ पर हम सी प्रोग्रामिंग ही पढ़ने वाले हैं। तो जो स्टूडेंट्स अगर सी प्रोग्रामिंग ही अगर पढ़ रहे हैं, बहुत से स्कूल्स में भी सी प्रोग्रामिंग पढ़ाई जाती है, तो वहाँ पर वो हमारे इस चैनल से जुड़ सकते हैं, उनको देख सकते हैं, ठीक है। ये हमारा सिक्स ऑफ सितंबर से स्टार्ट होगा, थोड़ा सा लेट है लेकिन होगा स्टार्ट। बाकी के ये जो तीनों सब्जेक्ट्स हैं हमारे, engineering physics, environment and soft skill, थोड़ा सा टाइम लग रहा है क्योंकि मैंने बोला है कि बहुत एक्सपीरियंस और मतलब एक समझ लीजिए बहुत अच्छी फैकल्टी आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ, तो इनमें मुझे थोड़ा सा टाइम लग रहा है, लेकिन बहुत जल्द हो सकता है ये सिक्स ऑफ सितंबर से पहले इनकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएं, बहुत जल्दी इनके टीचर्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है स्टूडेंट्स।
नेक्स्ट अगर मैं सेकंड ईयर के लिए बोलूँ तो सेकंड ईयर में हमारा जो फोर सब्जेक्ट्स हैं कॉमन, देखो सेकंड ईयर का सिलेबस इस बार अपडेट होना है, बाकी सारी चीज़ें सेकंड ईयर के लिए मैं तभी क्लियर करूँगा जब हमारा सिलेबस अपडेट हो जाएगा, ठीक है। कब से क्लासेस होंगी, इसलिए मैंने क्लासेस का यहाँ पर टाइम मेंशन नहीं किया है, डेट मेंशन नहीं की है, ठीक है। यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यू चलेगा हंड्रेड परसेंट अगर रहता है तो, math फोर हंड्रेड परसेंट चलेगा अगर रहता है तो सेकंड ईयर में। टेक्निकल कम्युनिकेशन भी जरूर चलेगा। और एक साइंस बेस्ड सब्जेक्ट से होते हैं हमारे सेकंड ईयर में, जिसमें एक electronics सबसे मेन सब्जेक्ट होता है, तो हो सकता है कि ये इस बार कंपलसरी कर दे यूनिवर्सिटी, तो अगर रहता है साइंस बेस्ड में तो electronics चलेगा ही चलेगा फिर, ठीक है। electronics का तो आप जानते ही हैं। बाकी अगर मैं ब्रांच वाइज बोलूँ तो सेकंड ईयर में हमारी जैसे ब्रांच वाइज सब्जेक्ट्स हो जाते हैं, तो कुछ स्टूडेंट्स computer साइंस के हैं, कुछ electronics के हैं, electrical के, mechanical या सिविल। तो मैंने मेन मेन सब्जेक्ट यहाँ पर ले लिए हैं जिनकी मैं चलाने की कोशिश कर रहा हूँ पूरी। जैसे सी एस की अगर मैं बात करूँ तो डेटा स्ट्रक्चर और सी ओ ए इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट हैं दोनों, और ये अगर चलते हैं इस बार तो मैं ज़रूर चलाऊंगा ये वाले सब्जेक्ट। electronics में हमारा electronics डिवाइसेस होता है, हमारा D S D digital system design यानी कि डिजिटल electronics भी होता है। ये डिजिटल electronics हो सकता है यहाँ पर भी चले, अगर साइंस बेस में भी रहता है तो दोनों यहाँ पर कवर करेगा ये, ठीक है। साथ में एन ए एस यानी कि नेटवर्क एनालिसिस यहाँ पर ये भी चलेगा सब्जेक्ट अगर रहता है तो, ठीक है। Mechanical सेकेंड ईयर की अगर मैं बात करूँ तो थर्मोडायनेमिक्स और एफ एम फ्लूइड मैकेनिक्स यहाँ पर ये सब्जेक्ट मेन सब्जेक्ट हो जाते हैं, तो अगर ये रहते हैं तो मैं इनको चलाने की भी पूरी पूरी कोशिश करूँगा, ठीक है। electrical में E M F T, E M F T में ये फ़ायदा है कि इस बार electrical के स्टूडेंट पढ़ेंगे तो नेक्स्ट सेमेस्टर में electronics के स्टूडेंट पढ़ेंगे, ठीक है। और ई एम आई मेजरमेंट वाला सब्जेक्ट है एंड सिग्नल सिस्टम, यहाँ पर सिग्नल सिस्टम electrical वाले इस सेमेस्टर में पढ़ेंगे तो नेक्स्ट सेमेस्टर में हमारे electronics वाले पढ़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद अगर मैं बात करूँ सिविल ब्रांच की, तो सिविल ब्रांच में जो हमारा सब्जेक्ट है फ्लूइड मैकेनिक्स, ये सिविल में भी चलता है, साथ के साथ हमारा mechanical में भी चलता है, ठीक है। तो जो कॉमन सब्जेक्ट्स हैं जो ज़्यादा ब्रांचेस में चलते हैं वो तो आपके हंड्रेड परसेंट चलेंगे ही चलेंगे, ठीक है। आईटी ब्रांच की अगर मैं बात करूँ तो सेकंड ईयर के सेम सब्जेक्ट हैं सीएस के जो है, आईटी में भी सेकंड ईयर में वही सेम सब्जेक्ट्स हैं जो हमारे सीएस सेकंड ईयर में data structure and COA, clear. Code भी सेम ही रहता है इनका आईटी में भी, ठीक है। तो जो आईटी के स्टूडेंट्स हैं वो भी बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा। ये मैंने वो सब्जेक्ट लिए हैं जो कोर ब्रांचेस के सब्जेक्ट्स हैं और बाकी के चार सब्जेक्ट यहाँ पर कवर हो रहे हैं आपके, तो पाँच छः सब्जेक्ट आपके हर ब्रांच के कवर हो जाएंगे यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं थर्ड ईयर के लिए बात करूँ तो थर्ड ईयर के स्टूडेंट जो हमारे सेकंड ईयर के स्टूडेंट्स थे इस बार, वो अब थर्ड ईयर में पहुँच चुके हैं। तो थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स के लिए एक मैं थो-, छोटा सा टास्क भी देना चाहूँगा, क्या कि हम इसको डिसाइड करेंगे आफ्टर रेस्पॉन्स, यानी कि आपका रेस्पॉन्स कैसा रहता है, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा, आप सीनियर हो चुके हैं तो मुझे आपसे सबसे ज़्यादा उम्मीद है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। और उसके बाद जो कमेंट्स आपके आएंगे, आप सब्जेक्ट्स के लिए कमेंट कीजिएगा, उनमें से मैं डिसाइड करके आपको नेक्स्ट वीडियो में कभी एक वीडियो बनाऊंगा या शॉर्ट में आपको बता दूंगा कि कौन से हम थर्ड ईयर के सब्जेक्ट स्टार्ट करेंगे। हाँ, इस चीज़ से श्योर हो जाइए कि थर्ड ईयर के सब्जेक्ट स्टार्ट ज़रूर होंगे, लेकिन वही होंगे जिसकी ज़्यादा डिमांड आएगी, जिसके ज़्यादा कमेंट्स आएंगे। और आपको शेयर करना है ज़्यादा से ज़्यादा। मैं बहुत जल्द एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाने वाला हूँ, उसमें आपको जहाँ भी शेयर करेंगे वो उसका स्क्रीनशॉट लेकर भेजेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स।
चलिए तो मैं अब जैसे कि हमारे फर्स्ट ईयर के नए स्टूडेंट्स जुड़े हैं इस बार, जो इस वीडियो को देख रहे होंगे, जिन्होंने फर्स्ट ईयर में बीटेक में एडमिशन लिया है, तो मैं उनको थोड़ा सा सिलेबस किस तरह से होता है, मतलब कैसे इवोल्यूशन स्कीम होती है, कितने मार्क्स का कैसे क्या होता है और कौन से सब्जेक्ट्स आपको पढ़ने होते हैं, उसके बारे में थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ। मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगा क्योंकि वीडियो बहुत लेंथी हो जाएगा और मुझे अभी आपको सभी टीचर से भी मिलवाना है, ठीक है स्टूडेंट। तो जो हमारा सब्जेक्ट सबसे पहला सब्जेक्ट है वो क्या है, engineering फिजिक्स या केमिस्ट्री। इन दोनों में से आपकी ब्रांच में कोई एक सब्जेक्ट चल रहा होगा। तो आप क्या करेंगे, पहले ही, अभी क्लासेस स्टार्ट होने में थोड़ा टाइम है, कुछ कॉलेजेस में जल्दी स्टार्ट हो जाती हैं, कुछ कॉलेजेस में let start होती हैं। हमने अपना कोर्स स्टार्ट कर दिया तो लेक्चर्स मिलने स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप जब भी एडमिशन लेने जाएँ, अगर ले लिया है तो कॉलेज में एक बार कंफर्म कर लें कि आपकी ब्रांच में कौन सा ग्रुप पहले चलेगा, ठीक है, यानी कि आपकी क्लास में कौन सा ग्रुप चलेगा, इस चीज़ का थोड़ा सा पता कर लेंगे। अगर फिजिक्स चलेगा तो केमिस्ट्री नहीं चलेगा, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। सेम mathematics जो है, ये mathematics तो चलेगा ही चलेगा, सभी में चलेगा, जितनी भी ब्रांचेस हैं सब में mathematics फर्स्ट चलेगा ही चलेगा, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं electrical, फंडामेंटल्स ऑफ electrical या electronics, इन दोनों में से एक सब्जेक्ट चलेगा, तो आप पता कर लेंगे, या तो आप electrical पढ़ेंगे या फिर electronics पढ़ेंगे, ठीक है। प्रोग्रामिंग फॉर प्रॉब्लम सॉल्विंग या फिर mechanical engineering, इन दोनों में से एक सब्जेक्ट आपको पढ़ना होगा, तो आप पता कर लेंगे। अगर फिजिक्स चलेगा तो math तो चलेगा ही, उसके साथ electrical चलेगा आपके यहाँ पर, फिर उसके साथ सी चलेगा यहाँ पर, यानी कि प्रोग्रामिंग फॉर प्रॉब्लम सॉल्विंग। तो आप एक बार अपने सारे सब्जेक्ट कौन कौन से चलने वाले हैं वो एक बार कंफर्म जरूर कर लेंगे। लेकिन अगर नहीं कंफर्म कर पा रहे हैं तो math तो जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि math तो चलेगा ही चलेगा, math फर्स्ट तो, ठीक है। इसके बाद एनवायरनमेंट एंड सॉफ्ट स्किल में से एक चलेगा। इसके बाद ये आपकी कुछ लैब्स हैं, सारे सब्जेक्ट्स आपके जो हैं इनका जो एक्सटर्नल पेपर होता है वो सेवेंटी मार्क्स के होते हैं, ठीक है। सेवेंटी मार्क्स के आपके पेपर आएंगे। लास्ट में जैसे ही हमारा कोर्स कंप्लीट होता है तो हम आपको मॉडल पेपर भी प्रोवाइड कराते हैं, बिल्कुल सेम होता है वो एग्जाम पेपर के फॉर्मेट में। और इस बार कोशिश करेंगे कि प्रीवियस सेमेस्टर्स के पेपर भी आपको सॉल्व कराए जाएंगे, ठीक है। बाकी लैब्स वगैरह रहेंगी, आपको सब चीज़ें कॉलेज में जाकर पता चल जाएंगी, ठीक है स्टूडेंट्स। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ एक एक सब्जेक्ट को लेकर और एक एक टीचर से आपको मिलवाने की कोशिश करता हूँ या मिलवाता हूँ, ठीक है। सबसे पहले मैं बुलाना चाहूँगा, देखो जिस सीरियल से मैंने कोर्स स्टार्ट किया है यहाँ पर, जैसे मैं बता रहा हूँ यहाँ पर, जैसे हमारा ये पहले सिक्सटीन में math फर्स्ट और mechanical आएंगे, तो मैं पहले math फर्स्ट और mechanical के टीचर से आपको मिलवा देता हूँ, ठीक है। बाकी electronics में तो आप जानते हैं, लेकिन एक सरप्राइज़ और है आपके लिए। चलिए तो स्टार्ट करता हूँ मैं। तो मैं सबसे पहले बुलाना चाहूँगा, आप जानते ही हैं पहले से, हमारे गौरव सर, जो आपको mechanical भी पढ़ाएंगे और साथ के साथ math फर्स्ट भी यहाँ पर पढ़ाएंगे, ठीक है। एम टेक हैं ये और नाइन प्लस ईयर का इनको टीचिंग एक्सपीरियंस है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो स्वागत करता हूँ मैं अपने गौरव सर का। आइए गौरव सर। और गौरव सर से मैं कहना चाहूँगा कि आपको थोड़ा सा मोटिवेट करें और दो चार लाइनें बताएं। और चूँकि आज पंद्रह अगस्त है तो मैं सर को थोड़ा सा सम्मान देना चाहूँगा यहाँ पर।
लीजिए सर, बताइए बच्चों को।
Thank you Vimal sir. सभी स्टूडेंट्स को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आप सभी जो न्यूली एडमिटेड स्टूडेंट हैं हमारे बीटेक के, उन्हें बताना चाहूँगा कि मैं आपको mathematics फर्स्ट और mechanical engineering सब्जेक्ट पढ़ाऊँगा। mathematics से मैं उन बच्चों को ज़्यादा कहना चाहूँगा जो डरते हैं math से, कि अब math से डरना नहीं है। mathematics फर्स्ट जो हम पढ़ाएंगे आपको बिल्कुल बेसिक से पढ़ाएंगे, एक एक कॉन्सेप्ट क्लियर करा के हर हर टॉपिक की आपको अलग अलग वीडियो मिलेगी। और आपको बच्चों एक बात का ध्यान रखना है कि क्लास का वेट नहीं करना कि क्लास जब चलेंगी तब पढ़ना शुरू करेंगे। क्लास लग में लगभग आपका कम से कम एक महीना है, अभी पंद्रह सितंबर से पहले आपकी क्लास नहीं चलेंगी, लेकिन तब तक आपको कल से वीडियो मिलनी स्टार्ट हो जाएंगी, तब तक लगभग आपका फोर्टी परसेंट सिलेबस हम आपको कवर करा देंगे, तो वो आपका प्लस रहेगा। जब आप क्लास में जाएंगे तो फोर्टी परसेंट सिलेबस आपका ऑलरेडी कवर हो जाएगा और यही आपका फंडामेंटल और mechanical engineering जो सब्जेक्ट है उसमें रहेगा आपका। दोनों सब्जेक्ट हम आपके क्लास चलने से पहले फोर्टी फोर्टी परसेंट कवर करा देंगे और आपको क्वालिटेटिव आपको कंटेंट मिलेगा, PDF के नोट्स मिलेंगे, सब चीज़ें आपको हम प्रोवाइड कराएंगे और टाइम टू टाइम जैसी आपकी डिमांड रहेगी इस तरह का मटेरियल हम आपको प्रोवाइड कराते रहेंगे। तो निश्चिंत रहें, अब बीटेक आपकी बहुत ईजी होने वाली है। हमारा चैनल आपको ये दो सब्जेक्ट तो मैं पढ़ाऊंगा ही, और भी जो सब्जेक्ट है उसमें भी मुझसे भी अच्छी अच्छी फैकल्टी आपको पढ़ाएंगी, एक एक करके आप सबसे मिलेंगे। तो आज इतना ही कहना चाहूँगा और आपको जो फीडबैक है वो ज़रूर जानना चाहूँगा मैं। वीडियो के बाद आप फीडबैक ज़रूर दें, कोई भी आपको कमी लगे, कोई अच्छी बात लगे आप ज़रूर कमेंट करें, कोई भी आपका सजेशन हो या आपका कोई प्रॉब्लम हो आप ज़रूर उसमें हमें फीडबैक ज़रूर दें। धन्यवाद।
थैंक यू सर, आपसे बहुत उम्मीद है स्टूडेंट्स को सबको, क्योंकि आप वैसे भी इस बार दो सब्जेक्ट कवर कराने वाले हैं। math फर्स्ट का जैसे मैंने बता ही दिया है, साथ में mechanical engineering भी। स्टूडेंट्स एक इन्फॉर्मेशन और देना चाहूँगा कि आप डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, telegram channel जरूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि सारी PDF जो नोट्स होंगे या जो भी चीज़ें हमें भेजनी है वो सारी चीज़ें टेलीग्राम पर ही प्रोवाइड की जाएंगी। ठीक है, आप हमें जब कांटेक्ट करना है या कुछ भी अगर बात करनी है या बोलना है तो आप कमेंट के माध्यम से हमें बता सकते हैं। बाकी मैं बहुत जल्द एक व्हाट्सअप ग्रुप भी बनाऊंगा, उसको भी जल्दी से शेयर कर दूंगा। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए तो अब मैं नेक्स्ट फैकल्टी या नेक्स्ट टीचर या हमारे अगर मैं कहूँ मार्गदर्शक, तो उनको बुलाना चाहूँगा। ठीक है, जो मैं बता रहा था सरप्राइज़ है electronics, आप मुझे जानते ही हैं पहले से electronics में पढ़ाता हूँ, लेकिन सर हमारे भी सर हैं <laughs> तो आप अब electronics से बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए। ठीक है, electronics की तो आपको अब परवाह करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। ठीक है, जिस संस्था में मैं काम करता हूँ, संस्था का नाम तो यहाँ पर नहीं लूँगा, लेकिन सर वहाँ पर हेड हैं, हेड ऑफ डिपार्टमेंट है। ठीक है, क्लियर। तो मैं बुलाना चाहूँगा अपने अजय सर को। प्लीज़ सर आइए और बच्चों को थोड़ा सा मोटिवेट कीजिए। electronics मैं और सर दोनों मिलके पढ़ाएंगे इस बार आपको कुछ टॉपिक सर जो सर का मतलब बहुत बढ़िया जिसका एक्सपीरियंस है, बहुत बढ़िया आपको कवर कराएंगे। बाकी मैं तो हूँ ही, आप मुझे तो जानते ही हैं पहले से। ठीक है, लीजिए तो पहले मैं सर को वही पंद्रह अगस्त के उपलक्ष्य में सम्मान देना चाहूँगा थोड़ा सा।
लीजिए सर, थोड़ा सा बच्चों को मोटिवेट कीजिए।
बिल्कुल डियर स्टूडेंट, सबसे पहले तो मैं आपको स्वतंत्रता दिवस की बधाई देना चाहूँगा और Success Classes for Technical Education आपके लिए बहुत मेहनत कर रहा है। विमल चौधरी जी पहले से आपके लिए काम कर रहे हैं। Electronics engineering में हम यही कहना चाहेंगे कि जो एक परंपरा है कि इसको आपको रटना है, तो वो इस बार हम ख़त्म कर देंगे। बिल्कुल आपको clear to be a concept है, विमल सर उसमें पढ़ा रहे हैं। कुछ स्पेशलाइज्ड टॉपिक्स हैं जो आपको मेरे द्वारा दिए जाएंगे और बहुत ही इसमें आपको बिल्कुल बेफिक्र रहने की ज़रूरत है। बिल्कुल भी बहुत सारे आपको निगेटिव कमेंट्स या एक ऐसा आपको रिप्रेजेंट किया जाएगा कि ये सब्जेक्ट बहुत मुश्किल होता है, बैक आ जाती हैं, पास नहीं होते हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होंगे, कोई रटने की ज़रूरत नहीं है, फंडामेंटली सारी चीज़ें क्लियर होंगी और बिल्कुल आपको क्वालिटी जो कंटेंट इस चैनल पर आपको पहले से भी मिलता आ रहा है उसमें और इम्प्रूव करने की जो कोशिश है उसमें ज़रूर जो है आपको कामयाबी मिलेगी, हमें कामयाबी मिलेगी और बहुत कंफर्टेबली आप अपना काम कर पाएंगे। तो thank you विमल जी, और आप इसी लगन के साथ प्यारे बच्चों के लिए हमारे जो है कार्य आगे करते रहें।
Thank you sir. मैंने बताया, जैसे आपको बताया कि हमारे मार्गदर्शक यही हैं, क्योंकि जब मैंने ये करने की सोची थी तो सर ने ही मुझे सबसे पहले गाइड किया था कि कुछ ऐसा करना चाहिए, तो उन्हीं की बदौलत हो सकता है कि मैंने यहाँ तक पहुँचा हूँ या ये चीज़ें करने का मतलब सोचा है या किया है, ठीक है। तो आज जैसे कि मैं वही बता रहा हूँ, मैंने कोर्स क्यों लॉन्च किया है यहाँ पर पंद्रह अगस्त के दिन, क्योंकि स्वतंत्रता दिवस हम मना रहे हैं सतहत्तरवां यहाँ पर। तो मैं ये चाहता हूँ कि सारे स्टूडेंट्स पढ़ाई के लिए भी स्वतंत्र हों, ठीक है। कॉलेज में एडमिशन ले लिया है, लेकिन अगर आप पढ़ते हैं कॉलेज में जाकर तो ठीक है। उसके बाद दूसरी चीज़ क्या होती है कि बहुत सारे पेड कोर्सेज भी चल रहे हैं मार्केट में, मिल जाएंगे आपको अगर यूट्यूब पे देखेंगे, लेकिन हम यहाँ पर आपको सारा कंटेंट फ्री प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो चलिए मैं अपनी नेक्स्ट फैकल्टी, जो एक बहुत ही एक्सपीरियंस्ड फैकल्टी है हमारे बीच में इस बार, बुलाना चाहूँगा अपने केमिस्ट्री के अरशद सर। अब केमिस्ट्री से बिल्कुल निश्चिंत हो जाना है आपको, क्योंकि केमिस्ट्री से मुझे पता है बहुत सारे स्टूडेंट डरते हैं। math और केमिस्ट्री एक ऐसा सब्जेक्ट है, फिजिक्स तो most of the subject cover कर लेते हैं, क्योंकि वो टेक्निकल या math के बैकग्राउंड से होते हैं ना, तो वो फिजिक्स तो कवर कर लेते हैं, लेकिन केमिस्ट्री में मैं जानता हूँ बहुत सारे स्टूडेंट डरते हैं, तो अब आपको बिल्कुल नहीं डरना है। Success Classes है तो डरना नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। चलिए सर, पहले मैं सर को थोड़ा सा सम्मानित करना चाहूँगा वही पंद्रह अगस्त के उपलक्ष्य पर। तो सर आप मोटिवेट कीजिए बच्चों को थोड़ा सा।
बहुत बहुत शुक्रिया विमल सर। और वो सभी बच्चे, वो सभी स्टूडेंट्स जो वीडियो देख रहे हैं, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे आगे जाके, और हमारी यही उम्मीद है कि आगे जाके आप इस चैनल को और आगे ले जाने का काम करेंगे। आप ही के ज़रिए ये चैनल सक्सेस होना है। और बाकी जितने भी फैकल्टीज़ हैं, जैसे कि अभी विमल सर ने आपको सभी चीज़ें बताई हैं, फर्स्ट ईयर से लेके फोर्थ ईयर तक सारे ही सब्जेक्ट का एक टारगेट है हमारे पास में और इसे आगे लेके चल रहा है। जहाँ तक केमिस्ट्री की बात की जाए, Engineering केमिस्ट्री है या केमिस्ट्री है, inorganic chemistry, physical chemistry, organic chemistry है, तो केमिस्ट्री स्टूडेंट्स के लिए एक ऐसा सब्जेक्ट है, हमेशा ये माना जाता है कि इट इज़ अ हार्ड, मेहनत ज़्यादा करनी पड़ती है, रटना ज़्यादा पड़ता है। तो स्टूडेंट्स ये सोचते हैं कि नहीं इसमें रटने से ही काम चलेगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। केमिस्ट्री को भी एक इजी वे में समझने की कोशिश करेंगे, समझाने की कोशिश करेंगे आपको, और कुछ शॉर्ट ट्रिक के ज़रिए कुछ इजी चीज़ें आपको बताई जाएगी। न्यूमेरिकल प्रॉब्लम इस तरह से कराई जाएंगे कि आपको उसको रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फार्मूलाज हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो इसी उम्मीद से कि आपका एक अच्छा कोऑपरेशन हमें मिलेगा, एक अच्छा सहयोग मिलेगा और इस चैनल को एक अच्छे वे में ले जाने का काम आप करेंगे। आप ही के सहयोग से ये चीज़ें होनी है पॉसिबल। और बाकी जो है अगर आपका साथ रहा तो इसे हम आगे तक एक बहुत बड़ा टारगेट हमारे पास में साथ में, और उस चीज़ को हम सारे टीचर जितने भी आपके आ, सामने आएंगे, एक एक चीज़ लेके, एक एक सब्जेक्ट लेके, तो उस चीज़ को हम एक उस टारगेट को हम अचीव कर पाएंगे। तो ये इसी उम्मीद से कि इन फ्यूचर हम एक अच्छा काम कर पाएँ और एक और आपके लिए बहुत एक अच्छी चीज़ों को और एक अच्छा प्रोग्राम education के मामले में उस चीज़ को हम फॉलो अप कर पाएँ। Thank you, thank you sir.
Thank you sir. वही एक चीज़ और है फिर से कि रटना नहीं है। बहुत सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं B.Tech में रटने की कोशिश करते हैं बहुत सारे सब्जेक्ट्स को, ठीक है। रटना नहीं है, कॉन्सेप्ट को समझना है और समझ के ही हमें लिख के आना है एग्जाम में, ठीक है। तो अब मैं नेक्स्ट फैकल्टी या नेक्स्ट टीचर या अपने नेक्स्ट एक्सपीरियंस फैकल्टी, हाँ स्टूडेंट्स एक चीज़ और देख लीजिए, यहाँ पर डेट जरूर नोट कर लीजिए सारे सब्जेक्ट्स की। वैसे तो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई दी है यहाँ पर सारी डेट, डेट नोट कर लीजिए किस सब्जेक्ट का कब आपको क्लासेस मिलेंगी, ठीक है। मैं साइड हो जा रहा हूँ, चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। तो ये डेट जरूर नोट कर लीजिएगा।
ताकि आपको पता रहे पहले से कि किस सब्जेक्ट की क्लासेस कब से मिलने वाली हैं, ठीक है। तो हमारी एक और इस बार मैंने कोशिश की है कि ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपीरियंस फैकल्टी को मैं लेके आऊँ। तो अब मैं बुलाना चाहूँगा अपने नावेद सर को, जो काफ़ी एक्सपीरियंस अपने पास रखते हैं और पीएचडी सर की कंप्लीट होने वाली है। ये ईआर से बहुत जल्द हमारे हो सकता है कि हमारे इस क्लासेस के दौरान ही ईआर से डीआर हो जाए, ठीक है। तो मैं बुलाना चाहूँगा नावेद सर, प्लीज़ welcome आपका। तो सबसे पहले मैं सर को सम्मानित करना चाहूँगा वही पंद्रह अगस्त के उपलक्ष्य पर। तो सर आपको मोटिवेट करेंगे और क्या पढ़ाएंगे सर आपको electrical engineering यहाँ पर पढ़ाने वाले हैं, ठीक है। लीजिए सर।
जी बिल्कुल। हाँ, शुक्रिया विमल सर। सबसे पहले तो मैं विमल, विमल सर का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि इन्होंने मुझे Success Classes में आने का मौका दिया और जितने भी स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं उन सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। हाँ, मेरे बारे में जैसे विमल सर ने बताया कि 15 इयर्स का एक्सपीरियंस है और मैं आपको electrical engineering, basic electrical engineering subject यहाँ पर पढ़ाऊँगा। तो आप इस सब्जेक्ट से बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए और किसी भी तरह की कोई फिक्र करने की आपको ज़रूरत नहीं है। जितने भी न्यूमेरिकल्स प्रॉब्लम हैं वो सभी यहाँ पर आपको प्रॉपर वे में कराए जाएंगे। और जैसा कि सभी स्टूडेंट जानते हैं कि electrical engineering जो है वो प्योर टोटली न्यूमेरिकल सब्जेक्ट है। इसमें किसी भी तरह की जो थ्योरी है वो रटने का काम यहाँ पर बिल्कुल नहीं चलता। तो जितना भी आपको न्यूमेरिकल्स या जो, जो भी आपको मटेरियल्स प्रोवाइड कराया जाएगा वो आपको पूरी तरह से इसको एक्सप्लेन भी कराया जाएगा। आपको बिल-, बिल्कुल इसके electrical engineering से बिल्कुल बेफिक्र होने की ज़रूरत है। तो मैं, अ, शुक्रिया अदा करना चाहूँगा विमल सर का एक बार फिर। ठीक है, thank you.
ठीक है, thank you sir. सारे टीचर से हमारे स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा उम्मीद है और हम अपनी उम्मीद पर इस बार ज़रूर खरा उतरेंगे, ठीक है। लेकिन कुछ काम आपको भी करने होंगे, कुछ चीज़ें आपको भी करनी होगी। हम अपनी तरफ से पूरी मेहनत करने वाले हैं, लेकिन अगर आपका सपोर्ट होगा तो हम बहुत ज़्यादा अच्छा करने वाले हैं। बहुत सारी चीज़ें आपको मिलेंगी, बहुत अच्छा हमारा होने वाला है मतलब इस बार B.Tech में, ठीक है। तो मैं अब अपने नेक्स्ट टीचर बुलाना चाहूँगा उनको, राहुल सर को, जो आपको यहाँ पर सी प्रोग्रामिंग भी सिखाने वाले हैं, ठीक है। और आने वाले टाइम में हो सकता है कि मैं कोडिंग के भी सब्जेक्ट्स लेके आऊँ। जैसे इस बार इस टाइम पर क्रेज़ में क्या चल रहा है, पाइथन बहुत ज़्यादा क्रेज़ में चल रहा है, तो मैं बहुत जल्द पाइथन भी ब-, आपको इस-, लेके आऊँगा और सर आपको पाइथन भी पढ़ाएंगे, ठीक है। तो ये सब्जेक्ट है हमारा प्रोग्रामिंग फॉर प्रॉब्लम सॉल्विंग। इसमें सी प्रोग्रामिंग मेन होती है। तो सी प्रोग्रामिंग आपकी एकदम, अ, जब बच्चे क्लास में जाते हैं तो जब स्टार्टिंग में फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेते हैं तो सी प्रोग्रामिंग में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है, तो वो सारी प्रॉब्लम आपकी यहाँ पर सब क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो मैं सर को सबसे पहले सम्मानित करना चाहूँगा पंद्रह अगस्त के उपलक्ष्य पे। तो आगे हो जाओ सर थोड़ा।
तो सर आपको थोड़ा सा मोटिवेट करेंगे, लीजिए सर बच्चों को थोड़ा सा मोटिवेट कीजिए।
शुक्रिया विमल सर। बच्चों, स्वतंत्रता दिवस की आपको हार्दिक शुभकामनाएँ। पहले पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, सी लैंग्वेज एक हवा बना रहता है सबके बीच में कि लैंग्वेज कोर्सेज है तो बहुत हार्ड होगा, लेकिन आपको ये हवा नहीं मानना इस चीज़ को और बहुत ईजी वे में करेंगे। सी लैंग्वेज को हम मानते हैं कि मदर लैंग्वेज है, यानी कि किसी भी लैंग्वेज का इस लैंग्वेज जो स्टार्ट होती है computer साइंस की, इसकी मदर लैंग्वेज होती है। तो यहाँ क्या करेंगे, जैसे हम देखते हैं कि हिंदी पढ़ने कोई बच्चा जाता है, स्टार्टिंग में उसे वर्णमाला पढ़ाई जाती है, उसी तरह से यहाँ पे क्या है, हम आपको सी के बेसिक कॉन्सेप्ट बताएंगे। सी लैंग्वेज अगर आपकी क्लियर है तो इसके इसके थ्रू आप पाइथन और जावा स्क्रिप्ट, जावा, पाइथन, पीएचपी सभी लैंग्वेज आप इससे कवर कर सकते हैं। तो यहाँ हम आपको बेसिकली डीपली आप स्टार्टिंग से बताएंगे कि कैसे कैसे करना है, क्या क्या करना है। आपको ये समझ लीजिएगा हम आप वर्णमाला सिखा रहे हैं किसी computer साइंस लैंग्वेज के लिए, ठीक है। तो स्टार्टिंग से इसमें देखेंगे, सबसे पहले हम सॉफ्टवेयर के बारे में देखेंगे, हार्डवेयर भी देखेंगे। इसमें आपके सिलेबस जो है सी लैंग्वेज में, इसमें सब तरह का आता है, जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम है, system software, operating system and application software and C language में जो आते हैं, जैसे भी आपके जैसे लूप हैं, ये सब चीज़ें, इन चीज़ों को हम डीपली सीखेंगे। It means यहाँ कंप्लीट सोल्यूशन देखेंगे, A to Z deeply knowledge अगर किसी चीज़ के लेंगे तो आप किसी भी कोई प्रोग्राम आपके साथ आएगा तो आप उसे मिनटों सेकंडों में सॉल्व कर सकते हैं। हमारा कॉन्सेप्ट यही रहेगा कि आपका कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो, किसी में कोई भी दिक्कत ना हो। और आपको पता है कि अगर आपको इंग्लिश में अगर अल्फ़ाबेटिक आपको सही आते हैं किसी भी चीज़ के, तो आपको मात्राओं का ज्ञान जैसे कराया जाता है, तो ऐसी सेम कंडीशन आपको सी में कराएंगे। आपको कोई भी लैंग्वेज पर कोई भी आपको प्रोग्रामिंग दिया जाएगा, आप उसे मिनटों सेकंडों में सॉल्व करेंगे। Thank you.
Thank you sir, आपसे भी बहुत उम्मीद है बच्चों को, क्योंकि सी प्रोग्रामिंग में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। हालांकि जब मैंने B.Tech किया था मुझे भी प्रॉब्लम हुई थी बहुत ज़्यादा, मुझे आज तक नहीं आई सी प्रोग्रामिंग, ठीक है। तो आप शायद सीख जाएं इस बार। तो मैंने वही चीज़ें सोची हैं कि जो मेरे अंदर कमियां रही हैं कभी B.Tech करने में, तो वो अब आने वाले स्टूडेंट्स में ना हो, तो वही चीज़ें सोचते हुए मैं लेके आया हूँ। तो ये हमारे फर्स्ट ईयर के सब्जेक्ट्स थे अब तक जो मैंने आपको बताए, जो हम अभी स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। बाकी फिजिक्स और एनवायरनमेंट एंड सॉफ्ट स्किल बहुत जल्द आपका स्टार्ट हो जाएगा, उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो जो सेकंड ईयर के कुछ कॉमन सब्जेक्ट्स की अगर मैं बात करूं, जैसे ह्यूमन वैल्यू हुआ और math फोर हुआ, तो उसके लिए भी बाकी electronics होता है, तो वो मैं फिर और अजय सर आपको पता ही है फिर से मिलके पढ़ाएंगे electronics. तो इस बार तो मैं बुलाना चाहूँगा एक बार फिर से अजय सर को, क्योंकि अजय सर ह्यूमन वैल्यू में भी एक्सपर्ट हैं। ह्यूमन वैल्यू ही इन्होंने इन्होंने हमें भी सबसे पहले इन्होंने ही सिखाई है। तो मैं सर का एक बार फिर से स्वागत करना चाहूँगा, ठीक है। ह्यूमन वैल्यू आपको पढ़ाएंगे अजय सर, और ये मिलेगा आपको वही तब जब सिलेबस अपडेट हो जाएगा, ठीक है। सर थोड़ा सा ह्यूमन वैल्यू सिखाइए बच्चों को।
बिल्कुल, ये कोई सर्टिफाइड कोर्स नहीं था। यूनिवर्सिटी ने इसको 2014 में एक मैंडेटरी फॉर्म में इसको अप्लाई किया था।
और काफ़ी कुछ चीज़ें हैं जो सोच समझ के किया था, वो जब हम आपको पढ़ाएंगे तो डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसे engineering या कोई भी जो बच्चे हैं वो करते हैं और मैंडेटरी है इसमें पास होना। बहुत सारे बच्चे इसमें पास भी हो जाते हैं, लेकिन इसमें मेन है आप इसमें बहुत आसानी से स्कोर भी कर सकते हैं। और दूसरी बात ये भी है कि ये हमारे चैनल का एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसकी वीडियोस हम आपको बीच-बीच में देंगे और ये आपके स्ट्रेस को रिड्यूस करेगा। तो जब भी आपको स्ट्रेस में जाएंगे आप, तब आपको ह्यूमन वैल्यूज़ की याद आएगी और वो वीडियोस आपको एक पढ़ाई के साथ-साथ एक एंटरटेन भी प्रोवाइड कराएंगी। और सिर्फ पास होने के लिए नहीं पढ़ना है, अधिकतर स्टूडेंट्स की ये मेंटेलिटी सेटअप है कि सिर्फ इसमें पास होना है, और पास इसमें आप हो भी सकते हैं। मैंडेटरी क्रेडिट सब्जेक्ट है और बहुत कम मेहनत में इस सब्जेक्ट के थ्रू आप अपनी परसेंटेज को इम्प्रूव कर सकते हैं। इसमें सीखने से ज़्यादा लिखना कैसे है इस चीज़ पे फोकस करना है, और बिल्कुल हम उसमें आपको अपने नोट्स देंगे और बिल्कुल आप बेफिक्र होके इस पे बहुत सिर्फ वीडियोस देख सकते हैं। उसके बाद में शायद आप ना भी पढ़ें तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आपका इसमें आपको भरपूर कंटेंट मिल जाएगा और ठीक-ठाक नॉलेज इसमें आपको हो जाएगी। लेवल टू सर्टिफिकेट्स मेरे पास इसमें हैं आईआईटी कानपुर से, और आईआईटी कानपुर से ही इस कोर्स का फाउंडेशन स्टार्ट हुई थी, ये भी मैं आपको बता दूं डियर स्टूडेंट्स। तो इसमें लेवल टू है, एक लेवल थ्री है जो और भी करना है और कोशिश करूंगा जैसी समय मिलेगा कर लेंगे। तो सारे सब्जेक्टों की तरह इसको एक स्ट्रेस फ्री सब्जेक्ट ये आपको लेकर के हम लोग आएंगे, तो बिल्कुल बेफिक्र रहिए, कोई दिक्कत इसमें आपको होगी नहीं।
Thank you sir. आ, ये सब्जेक्ट जो ऐड किया गया है ना, तो उसके पीछे एक तरह से मेरा जो ओपिनियन है वो यही है कि जब B.Tech करते हैं तो बहुत सारे स्टूडेंट बहुत स्ट्रेस ले लेते हैं कि पता नहीं कैसे फर्स्ट ईयर में हमने B.Tech किया तो उसमें बैक वगैरह आ जाती हैं जो भी है, तो उस स्ट्रेस को रिमूव करने के लिए, या जैसे कहते हैं डिप्रेशन में चले जाते हैं स्टूडेंट्स, तो उनके लिए एंटी डिप्रेशन डोज दी जाती हैं या टैबलेट्स दी जाती हैं, तो ये आपका एंटी डिप्रेशन ही है, ठीक है। तो बीच बीच में आपको इसकी डोज मिलती रहेगी, तो आप अपने डिप्रेशन को रिलीज़ कर सकते हैं इससे, ठीक है। तो मैं एक और अपनी होनहार फैकल्टी या एक्सपर्ट अगर मैं बोलूँ math के तो उन्हें बुलाना चाहूँगा, ठीक है। Math फोर सेकेंड ईयर में चलेगा ही चलेगा, ये कुछ में थर्ड सेम में चलता है, कुछ में फोर्थ सेम में चलेगा। तो ये सब्जेक्ट भी बहुत मेन सब्जेक्ट है। हमारे होनहार फैकल्टी हैं हमारे math के शुभम सर, इनकी भी पीएचडी चल रही है math में और टेन प्लस ईयर का इनको टीचिंग एक्सपीरियंस है। बहुत जल्दी इनका भी एम आर से यहाँ पर डी आर होने वाला है।
तो मैं बुलाना चाहूँगा अपने शुभम सर को और ये आपको मोटिवेट करेंगे। इनको थोड़ी सी जिम्मेदारी ज़्यादा दी गई है क्योंकि math फोर जो है ना थोड़ा सा टिपिकल सब्जेक्ट है। math फर्स्ट आपने ट्वेल्थ लेवल में पढ़ रखा है, उसमें मोस्ट ऑफ द यूनिट्स जो होती हैं ना तो वो वही होती हैं जो ट्वेल्थ में हमने पढ़ ली होती हैं, जैसे मैट्रिक्स वगैरह। लेकिन math फोर जो है थोड़ा सा एडवांस लेवल है, तो मैंने उनको एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी दी है और वो अपनी जिम्मेदारी पर ज़रूर खरा उतरेंगे। और आप बिल्कुल बिल्कुल मतलब ये है कि डरने की अब ज़रूरत नहीं है आपको बिल्कुल भी। तो मैं बुलाना चाहूँगा अपने शुभम सर को और वही सबसे पहले सर को भी मैं सम्मानित करूँगा अपने पंद्रह अगस्त के उपलक्ष्य पे। तो सर मोटिवेट कीजिए बच्चों को, थोड़ा सा बताइए math फोर के बारे में।
Firstly a very very thank to Mister Vimal sir, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। डियर स्टूडेंट्स, मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब आप engineering में, चाहे आप किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हैं, किसी भी कॉलेज में एडमिशन लेते हैं, तो mathematics engineering का एक अनडिवाइंड पार्ट होता है, एक ये इंटीग्रल पार्ट है। आप किसी भी यूनिवर्सिटी से B.Tech करेंगे या किसी भी यूनिवर्सिटी में आप जाएंगे तो वहाँ पर आपको math पढ़ना ही होगा। और math का एक हवा बना दिया जाता है या फिर आपको ये बता दिया जाता है कि math बहुत भारी होता है। स्टूडेंट, math एक बहुत ही ईजी सब्जेक्ट है। आप जब B.Tech करेंगे तो आपको बहुत सारा math का पोर्शन पढ़ना पड़ता है, तो उसमें आपको घबराने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। मैं आपको बिल्कुल अपने लेवल पर इंश्योर कराता हूँ कि बिल्कुल आपको ईजी फॉर्म में सारा कंटेंट प्रोवाइड करवाया जाएगा, आपको बिल्कुल बेसिक से पढ़ाया जाएगा। math वन आपको गौरव गुप्ता सर पढ़ाएंगे, वो ही बिल्कुल आपको बेसिक से ही पढ़ाएंगे। math फोर में आपको पढ़ाऊंगा, वो भी आपको बेसिक से ही पढ़ाया जाएगा। तो स्टूडेंट, घबराने की तो बिल्कुल बात ही नहीं है। दूसरी बात मैं आपसे बताना चाहूँगा स्टूडेंट कि अभी आपके पास थोड़ा सा समय है, तो आप अपने बेसिक कंसेप्ट पर थोड़ा सा काम कर सकते हैं। होता क्या है, जब आप engineering में एडमिशन लेने के लिए आते हैं तो थोड़ा सा अगर आप बेसिक पर काम कर लें, लाइक आपको जब ट्वेल्थ क्लास में पढ़ाया गया होगा तो ये बताया गया होगा कि जो आपकी डिफरेंशियल कैलकुलस है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो स्टूडेंट, अभी आपके पास अगर थोड़ा समय होगा, अभी जैसे आपकी क्लासेस स्टार्ट होने जा रही हैं, तो आप थोड़ा सा अपने डिफरेंशियल कैलकुलस पर काम करें। साथ ही साथ आप थोड़ा सा ट्रिग्नोमेट्री का पोर्शन तैयार कर सकते हैं। साथ ही साथ थोड़ा सा जो बेसिक चीज़ें होती हैं लाइक वेक्टर होता है, इनको आप तैयार कर सकते हैं। तो स्टूडेंट, अगर आपके बेसिक कंसेप्ट थोड़े से ठीक है तो math में आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर गौरव गुप्ता सर और मैं शुभम राजपूत पूरी कोशिश करेंगे कि math में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने देंगे, ठीक है। इसके बाद जो भी आपके कमेंट आते हैं फिर जो भी आपका फीडबैक आता है उसके अकॉर्डिंग हम और भी ज़्यादा इंप्रूव करने की कोशिश करेंगे। मैं पिछले टेन ईयर से engineering वाले बच्चों को ही math पढ़ा रहा हूँ, तो थोड़ा सा मैं इस बात को भी आपको बता सकता हूँ कि मतलब कहाँ से आप अपनी चीज़ों को शुरू करेंगे तो आपके लिए आसान होगा। अभी अभी मैंने आपको बताया डियर स्टूडेंट कि आप क्या करें, अपना कैलकुलस और थोड़ा सा ट्रिग्नोमेट्री पर अपना काम करना भी शुरू कर दें, चाहे उसको बेसिक फॉर्मूले हैं लाइक डिफरेंशिएशन के फॉर्मूले हैं, इंटीग्रल के फॉर्मूले हैं, या फिर थोड़ा सा ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूले, उनको आप अच्छे तैयार कर लेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा ईजी लगेगा, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, मैं आपको फिर से इंश्योर कराता हूँ, math बिल्कुल आपके लिए ईजी रहेगा, बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। जैसे math engineering का इंटीग्रल पार्ट है तो वैसे ही सक्सेस क्लास पर सक्सेस क्लास जो आपके लिए हम लेकर आए हैं Technical Education के लिए, वो आपको बहुत ज़्यादा सहायता करेगा। और स्टूडेंट, मैं अभी भी एक चीज़ देखता हूँ कि अभी भी जैसे आप यूट्यूब देखते हैं या फिर कोई भी कंटेंट आप देखते हैं तो math का एक बहुत ही लिमिटेड कंटेंट आपको अवेलेबल हो पाता है नेट पर भी। तो उसी को देखते हुए हमने कोशिश की है कि आपके लिए बिल्कुल एक अच्छा क्वालिटेटिव मटेरियल आपको प्रोवाइड करवाया जाए और अच्छे से आपको समझाने का प्रयास किया जाए ताकि math का डर आपका दूर हो सके। ओके स्टूडेंट, मुलाकात होगी आपसे जल्दी ही math फोर के साथ। Thank you. Thank you.
Thank you sir. जैसा सर ने बताया कि math का कंटेंट सही है, हाँ सच में बहुत कम अवेलेबल होता है, बहुत कम आपको मिलेगा देखने को यूट्यूब पर भी। हाँ अगर मैं बोलूँ ना फ्री ऑफ कॉस्ट, तो फ्री ऑफ कॉस्ट तो बिल्कुल ना के बराबर मिलेगा, मिल जाएगा कहीं पर लेकिन पेड मिलेगा आपको, ठीक है। तो math मैंने दो दो एक्सपर्ट ज़्यादातर यहाँ पर अपने यहाँ पर स्टार्ट किए हैं, जैसे math में भी हमारे गौरव सर और शुभम सर हो गए, बाकी electronics के काफ़ी सारे एक्सपर्ट हैं यहाँ पर। तो मैं एक और एक्सपर्ट फैकल्टी से आपको मिलाना चाहूँगा जो हमारे जैसे डिमांड होंगे सब्जेक्ट से, जैसे मैंने बताया electronics में सिग्नल है और आने वाले जो भी और सब्जेक्ट्स होंगे electronics से रिलेटेड जिनकी डिमांड्स होगी, जैसे मैंने थर्ड ईयर के लिए बोला तो मेरे पास और भी टीचर्स अवेलेबल हैं, computer साइंस के भी हैं जो यहाँ पर इस टाइम मौजूद नहीं है, लेकिन electronics के एक सर और हैं जिनको मैं बुलाना चाहूँगा यहाँ पर, उनका नेम है नितिन वर्मा जी। तो नितिन वर्मा जी आइए और बच्चों को थोड़ा सा electronics के लिए और मोटिवेट कीजिए। पहले मैं इनको भी थोड़ा सा सम्मान देना चाहूँगा पंद्रह अगस्त के उपलक्ष्य पे ही। तो स्टूडेंट्स मैंने फैकल्टी अरेंज कर ली ऑलमोस्ट, बाकी आपके कमेंट्स के ऊपर डिपेंड करेगा कि जो एडवांस है सेकेंड ईयर थर्ड ईयर, तो उसमें किस तरह के कौन से सब्जेक्ट्स की हमें नीड होगी या किसके हमारे ज़्यादा कमेंट्स आएंगे स्टूडेंट्स के, ठीक है। तो वर्मा जी थोड़ा सा बताइए बच्चों को, आप भी थोड़ा सा मोटिवेट कीजिए।
Thank you Vimal sir. First of all आप सभी स्टूडेंट्स को जितने भी हमारा चैनल जो आप सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, और आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और Success Classes को बहुत ही ऊपर तक, बहुत ही ज़्यादा अपर लेवल तक पहुंचाने का प्रयास करें। तो उसी के लेवल में मैं आगे बात करना चाहता हूं। जैसे विमल सर ने बताया कि आपके लिए सेकंड ईयर के सब्जेक्ट्स हैं, थर्ड ईयर के सब्जेक्ट्स हैं, तो उन सभी के लिए जैसे जैसे आपका रिस्पांस बढ़ता रहेगा या जिस सब्जेक्ट के लिए electronics के लिए भी आपके जो सब्जेक्ट्स रिस्पांस आता रहेगा उसी के लिए आ, मैं आ, विमल सर के साथ यहाँ पर हर समय यहाँ पर खड़ा हूँ। किसी भी सब्जेक्ट के लिए, electronics के लिए जो भी अवेलेबल होंगे उसके लिए मैं पढ़ाने के लिए यहाँ पर तैयार हूँ। भाई इतना आपको रखना है कि आपको हमारे चैनल को, Success Classes को आप बहुत ही ज़्यादा सक्सेस तक लेकर जाना है, जिससे कि हम आपके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत आगे तक कर सकें। इतना भरोसा रखिए हम पर, सभी पर, कि आपको कभी भी किसी भी तरह की परेशानी नहीं होने देंगे। जो रटने का जो सिलसिला चलता हुआ आ रहा है कि किसी भी सब्जेक्ट को रटना है, क्या करना है, कैसे करना है, उन सभी चीज़ों को ख़त्म करते हुए हमारा काम सिर्फ और सिर्फ आपको समझाने पर रहेगा। आपको समझना है, सिर्फ और सिर्फ समझना है। रटने का काम बिल्कुल ख़त्म कर देना है, रटना नहीं है, किसी भी सब्जेक्ट को रटना नहीं है, सिर्फ समझना है और उसी समझने के प्रयास को बढ़ा करके आपको उस सब्जेक्ट को तैयार करना है। बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा और स्वतंत्रता दिवस की आपको सभी को शुभकामनाएं। धन्यवाद।
डियर स्टूडेंट्स, एक बात और मैं कहना चाहूँगा आपसे कि हमारी क्या होती है मेंटेलिटी इस तरह की हो जाती है कि यहाँ पर जो कोर्स मिल रहे हैं वो फ्री अवेलेबल हैं, तो हो सकता है कि इतना अच्छा कंटेंट हमें ना मिले। तो इस तरह की मेंटेलिटी सेट हो जाती है कि जो पेड दे रहे हैं वही अच्छा है, ठीक है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है, आप जब देखेंगे हमारे साथ जुड़ेंगे तो आपको सारी चीज़ें पता चलती चली जाएंगी, ठीक है। तो बस अब जो मैंने मैं मुझे अपनी तरफ से करना था, मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा हूँ, मैक्सिमम मैं कर चुका हूँ। जो भी मैंने कमिटमेंट किए थे उनको मैं मैक्सिमम कर चुका हूँ, ठीक है। और आगे भी और अच्छा करने की कोशिश करूँगा। अब आपके लिए थोड़ा सा काम है, बस काम समझ लीजिए, या अपना काम कुछ काम नहीं होता क्योंकि हाँ, हमारी एक पूरी फैमिली है, ठीक है। क्या करना है कि एक तो सब्सक्राइब ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर भी करना है, ठीक है। मैं एक चीज़ ज़रूर कहना चाहूँगा, ये बेल आइकन जो होता है ना सब्सक्राइब के पास, ये ज़रूर आप प्रेस कर लीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है कि जो भी हमारी वीडियोस आती हैं, जैसी कोई वीडियो अपलोड होगी तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगा। तो आपको टाइम बाय टाइम पता चलता रहेगा कि कौन सी वीडियो अब अपलोड हो चुकी है चैनल पर। वीडियो पसंद आया करें तो लाइक ज़रूर किया करें और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करनी है, ठीक है। मैं ये चाहता हूँ कि कोई भी बच्चा कहीं से भी किसी भी यूनिवर्सिटी से अगर B.Tech कर रहा है और वो उसके यहाँ पर ये सब्जेक्ट्स चल रहे हैं तो वो इन सब्जेक्ट से छूटना नहीं चाहिए, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं कि वो फाइनेंशियली थोड़े से वीक होते हैं, उनको एडमिशन तो वो ले लेते हैं या काउंसलिंग के थ्रू उनके एडमिशन्स हो जाते हैं, लेकिन आ, क्लास में इतना अच्छे से नहीं समझ पाते, और क्योंकि उनका बैकग्राउंड थोड़ा सा ऐसा होता है कि क्लास में उन्हें चीज़ें समझ में नहीं आती हैं, ठीक है, और वो पेड कोर्सेज ले नहीं पाते हैं, ठीक है। तो उन तक ये ज़रूर वीडियो पहुंचनी चाहिए, मेरा यही मेन आपसे है। तो मैं ये चाहता हूँ कि जिस भी यूनिवर्सिटी में आप पढ़ रहे हैं तो उस यूनिवर्सिटी के मैक्सिमम से मैक्सिमम स्टूडेंट तक हमारा चैनल पहुँच जाना चाहिए इसी सेमेस्टर में, ठीक है। लास्ट में कमेंट करके आप अपना फीडबैक ज़रूर देंगे, इस वीडियो के नीचे भी देंगे, और जितने भी सब्जेक्ट्स आपको मिलेंगे जो पढ़ रहे हैं, कोई सजेशन होगा आपके लिए, मतलब आपका कोई हमारे लिए सजेशन होगा, कोई फीडबैक आप अगर देना चाहते हैं, कोई इम्प्रूवमेंट चाहते हैं, कुछ अच्छा लगता है तो अच्छे के लिए भी बताएंगे और बुरे के लिए भी बताएंगे। सारी जो भी चीज़ें आपके दिमाग में आती हैं, जो भी आपको लगता है उसके लिए कमेंट जरूर करेंगे। कमेंट से ही हमें पता लगेगा कि हमारी वीडियोज़ स्टूडेंट्स को पसंद आ रही हैं या नहीं आ रही हैं, ठीक है। जो हम दे रहे हैं वो कंटेंट सही पहुंच रहा है बच्चों तक या नहीं पहुंच रहा है, ठीक है। और लास्ट में मैं इस वीडियो को एंड करने से पहले एक बार और सर को बुलाना चाहूँगा।
आप सभी स्टूडेंट्स को विमल सर ने देखिए एक अच्छा गिफ्ट दिया आज 15 अगस्त के मौके पर। विमल सर ने सबका स्वागत किया है 15 अगस्त पर। हम भी जो है, जो हमारे गाइड मान लीजिए जो अजय सर हैं, मैं अजय सर से कहूँगा कि वो विमल सर का स्वागत करें 15 अगस्त के मौके पर। आइए विमल सर।
Thank you sir, thank you, thank you. आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ, मैं फ्री इसीलिए स्टार्ट कर रहा हूँ, मैं ये चाहता हूँ कि हर स्टूडेंट पढ़े, ठीक है ना। जैसे हमारे प्राइम मिनिस्टर जी की तरफ से हो रहा है कि हर घर तिरंगा, मेरी माटी मेरा देश, तो इसी तरह से हर घर शिक्षा ज़रूर पहुंचनी चाहिए। बीटेक भी अगर जो स्टूडेंट कर रहा है ना तो उसके घर हर घर शिक्षा पहुंचनी चाहिए। और वो बीटेक में अगर एडमिशन लिया है ना तो बीटेक करे, तमीज़ से बीटेक करे। ऐसा नहीं कि बस बीटेक में एडमिशन ले लिया और कर लिया, पता चला वो बाद में अनएम्प्लॉयड होकर घूमता है, फिर वहाँ का माहौल भी ख़राब होता है कि बीटेक करके घर पे ही घूम रहा है। तो वो कब होता है जब हमें नॉलेज नहीं होती, ठीक है। तो यहाँ पर आपको नॉलेज प्रोवाइड की जाएगी, ठीक है। रटना नहीं है, रट के पास नहीं होना बिल्कुल भी, नॉलेज अच्छी मिलेगी आपको, ठीक है। बाकी आप फीडबैक देंगे ही, अगर सर आपको कुछ बताना है और बच्चों को तो ठीक है, वरना फिर हम क्लोज करते हैं।
हाँ बिल्कुल, और बिल्कुल है विमल जी, मैं फिर से एक बात रिपीट करूँगा, बिल्कुल सही कह रहे हैं। engineering और टेक्निकल education का मतलब अंडरस्टैंडिंग से ही है, इसमें आप थियोरेटिकल फॉर्म में बहुत ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं है। तो वो हमारा टारगेट भी है, हमारे सारी फैकल्टी का यही टारगेट है कि जो सब्जेक्ट है वो बिल्कुल आपको कॉन्सेप्ट की फॉर्म में क्लियर हो, हंड्रेड परसेंट क्लियर हो। तो thank you to Vimal Chaudhary ji और वंस अगेन कॉन्ग्रेचुलेशन, आप बहुत अच्छा प्रयास जो कर रहे हैं, अ, इसी रास्ते पर आप चलते रहें।
Thank you sir.
तो चलिए ठीक है, मुझे दीजिए अब इजाज़त और ख़त्म करते हैं सर।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, थैंक यू सर। ठीक है स्टूडेंट्स, तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.